अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं afghani tikka chicken के। बहुत ही बढ़िया ज़बरदस्त बनते हैं। अच्छा वैसे कुछ टिक्कों की रेसिपी मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहां चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए चलिए सबसे पहले हम पहला फर्स्ट मैरिनेशन कर लेते हैं। उसके लिए ये चिकन है, बोनलेस है, थाई पोर्शन है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल लीजिए और इसके बड़े-बड़े पीसेस कर लीजिए। दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दीजिएगा। अगर आपके पास समय ना हो तो आप पैट ड्राई कर सकते हैं। इसमें डाल दीजिए थ्री फोर्थ छोटे चाय का चम्मच नमक या फिर नमक स्वाद अनुसार, दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और मेरा एक बहुत छोटा सा नींबू था तो मैं वो पूरा नींबू का रस डाल रही हूँ। आप चाहें तो आधा नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर आप देख सकते हैं मैंने दो छोटे चाय के चम्मच नींबू का रस डाला है। सारी चीज़ों को मिक्स करके मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए साइड पर रख दीजिए। जब तक चिकन मैरिनेट होती है हम दूसरे मैरिनेशन का मसाला बना लेते हैं। एक मिक्सर जार के अंदर बीस काजू डाल दीजिए। यहाँ पर मैं पाँच हरी मिर्चियाँ डाल रही हूँ, आपको कम स्पाइसी चाहिए तो दो या तीन हरी मिर्चियाँ ही डालिएगा। अब तीन टेबलस्पून मलाई डाल दीजिए। वैसे मैं बाज़ार की डाल रही हूँ, आप फ्रेश भी डाल सकते हैं। घर की मलाई, सिर्फ मलाई लीजिएगा ऊपर ऊपर से। अच्छा, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ पचास ग्राम जितना खुरचा हुआ चीज़। अच्छा, अब आपको पचास ग्राम का अंदाज़ा नहीं मिल रहा है तो आप दो चीज़ क्यूब को खुरच कर या बारीक काट कर डाल दीजिए और वन फोर्थ कप दूध डालकर इसे बहुत अच्छा ब्लेंड होए तक, एकदम क्रीमी टेक्सचर हो जाए वहाँ तक पीस लीजिए ऐसे और उसे साइड पर रख दीजिए। अब एक प्याले के अंदर तीन टेबलस्पून एकदम गाढ़ी दही डाल दीजिए। आप देख सकते हैं कितनी गाढ़ी है। मैंने इसे छन्नी के ऊपर रख दिया था दस पंद्रह मिनट के लिए और जो पानी नितर गया उसे मैंने हटा दिया और ये जो मिली है ये मुझे गाढ़ी दही मिली है। मसाले के बाद का नमक डाल दीजिए, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर, चुटकी भर मैं यहाँ ज़ाफ़रान डाल रही हूँ थोड़े से, एक छोटे चाय का चम्मच कसूरी मेथी को हाथों की मदद से क्रश करके डाल दीजिए, आधा छोटे चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल दीजिए और आधा छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा जीरा पाउडर डाल दीजिए। अब यहाँ पर मैं ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ, तकरीबन यहाँ पर दो टेबलस्पून जितने। आप नॉर्मल सादा तेल भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर भी मैं फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ बाज़ार की, दो या तीन टेबलस्पून डाल दीजिएगा फ्रेश क्रीम। और ये जो साइड पर हमने पीस के रखा था ये सारा डाल दीजिए और ये सारी चीज़ों को सबसे पहले बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब ये चिकन को <laughs> मैरिनेशन में डाल दीजिए या मैरिनेशन को चिकन में डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर आप चाहें तो फ्रिज में दो तीन घंटे के लिए रख सकते हैं या फिर आप एक दिन पहले ही अगली रात को बनाकर मसाला बनाकर और इसे मैरिनेट कर कर रख दीजिएगा ढक के अंदर फ्रिज कर। नेक्स्ट डे आप इसे बना सकते हैं, पका सकते हैं। तो इस हिसाब से वो अच्छा सा मैरिनेट होगा ना, बट मैं दो तीन घंटे के लिए इसे ढककर फ्रिज में रख रही हूँ।
चलिए दो तीन घंटे हो चुके हैं, मैंने चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दिया है। थोड़ा सा मक्खन डाल दीजिए और थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। जब अच्छा फास्ट आंच पर गर्म हो जाए तो ये जो हमारा चिकन है ये सारा डाल दीजिए मसाले के साथ, मैरिनेशन के साथ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर, और इसे फास्ट आंच पर तकरीबन दो तीन मिनट तक बार बार चलाते हुए पका लीजिए। आपने तब तक पकाना है सो दैट ये जो चिकन का कलर है ना चेंज हो जाए। तो दो तीन मिनट में आराम से चिकन का कलर चेंज हो जाएगा। दो तीन मिनट हो जाए, मैंने थोड़ा सा मक्खन फिर से और थोड़ा डाला है और ये जब अच्छा मेल्ट हो जाता है और ये चिकन अच्छे से दो तीन मिनट हो जाती है और कलर चेंज हो जाता है तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर बारह तेरह मिनट तक पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक चिकन नहीं गल जाती। चलिए बारह तेरह मिनट हो चुके हैं, तो बारह तेरह मिनट में चिकन पक चुकी है। चूल्हा फास्ट आंच करके इसका जो ग्रेवी दिख रही है वो आप सुखा लीजिए। अब यहाँ दो तीन तरीके ये हैं कि पहला तरीका ये है कि जो चिकन है उसका पानी पूरी तरीके से सुखा लीजिए और आप उसे वो वाला मेथड कर रहे हैं ना तो फ्राई पैन में कीजिएगा, और जब पूरे तरीके से सूख जाए तो उलट पलट करते जाएं और उसमें डार्क स्पॉट्स ले आए। जब डार्क स्पॉट्स दोनों ओर से आ जाए, चूल्हे को कर दीजिए बंद और उसे कोयले का टांडा दे के फिर सर्व कर दीजिएगा। बट मैं यहाँ कढ़ाई में मेरा मकसद ही ये था कि मुझे ये जो ग्रेवी दिख रही है ये चाहिए क्योंकि बहुत ही मज़ेदार लगती है, तो मैं इतनी ग्रेवी रख रही हूँ और चूल्हे को मैंने कर दिया बंद। गरम-गरम एक कोयला स्टील की वाटी में रख दीजिए, क्विकली घी तेल या मक्खन डाल दीजिए और उसे ढक दीजिए और उसे तकरीबन दस मिनट या पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही रहने दीजिए। तो ये कोयले के फ्लेवर से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब अगर आप फ्राई पैन के अंदर बनाए हो और उसमें पूरी तरीके से ड्राई आउट नहीं कर रहे हो तब भी कोई वांदा नहीं, इतनी ग्रेवी ना रख के हल्की चिटकी चिटकी सी ग्रेवी रखो, कोयले का टांडा दे दो और उसके बाद आप उसे ग्रिल कर लो ग्रिलिंग प्लेट रखकर। अच्छा, अब यहाँ दो तीन तरीके हैं ग्रिलिंग करने के लिए। तो ये देखिए मैंने एक कांटे के अंदर चिकन को लिया और इस तरीके से डायरेक्टली चूल्हे के ऊपर रखिए और ये हो गई हमारी ग्रिल चिकन। तो ये एक तरीके की आप चिकन ग्रिल कर सकते हो क्योंकि कांटा यानी कि ये फोक तो सभी के पास होता है। अब दूसरा तरीका ये है, ये देखिए क्या बढ़िया लग रही है ना। अब दूसरा तरीका ये है कि आप चिमटा तो घर पे होगा ही, चिमटा लीजिए और चिमटे से डायरेक्टली गैस पर हमारी एक चिकन पीस लीजिए और उसे ग्रिल कर लीजिए ऐसे। तो ये भी देखिए, ये भी हमारे पास होता ही है, तो ये भी बेस्ट तरीका है अगर आपके पास कुछ भी ना हो ग्रिल करने के लिए तो। अगर आपके पास ग्रिलिंग प्लेट है तो सारे चिकन पीसेस को ग्रिलिंग प्लेट पे लगा दीजिए और थोड़ा-थोड़ा मक्खन लगाते जाएं और उलट-पलट करते जाएं हमारे चिमटे की मदद से, और वैसा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन तरीके आपको अभी तक बता दिए ग्रिल कैसे करते हैं, बट मैं यहाँ चौथा वाला तरीका इस्तेमाल करने वाली हूँ। ये देखिए क्या बढ़िया सा ग्रिल हो गया ना। तो यहाँ आप डायरेक्टली चिमटे पे भी कर सकते हैं या ग्रिलिंग प्लेट पे रख के चिमटे की मदद से उलट-पलट कर सकते हैं। सारों को एक साथ भी लगा सकते हैं ग्रिलिंग प्लेट के ऊपर।
अब यहाँ पर मैंने ये सीख कहते हैं, इसे मैंने लिए हैं और इसके अंदर मैं ये जो चिकन पीसेस है इस तरीके से पिरो देती हूँ ऐसे। तो ये देखिए हल्का हल्का मसाला लगा हुआ होगा, कोई बात नहीं। इसी तरीके से सारे इन्हें डाल दीजिए सीख के अंदर। तो ये देख सकते हैं आपको कितनी अच्छे से बढ़िया सी ग्रेवी मिली है। अच्छा, अगर आपको इतनी ज़्यादा ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप तो बहुत ज़्यादा भी सुखा सकते हो। मुझे ये ग्रेवी बहुत अच्छी लगती है तो मैं ज़्यादा बनाती हूँ। अगर आपको ये ग्रेवी ज़्यादा नहीं चाहिए तो आप 10 काजू ही लीजिएगा 20 के बजाय। चलिए ये अभी सीख के ऊपर मैंने ये जो चिकन लगा के रखी है इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा मक्खन लगाते जाएं और इसे फास्ट आंच पर चूल्हा चालू कर दें और उलट-पलट करते हुए हमारी ये जो चिकन है इसे आप ग्रिल कर लीजिए। चलिए उलट-पलट भी करते जाइएगा और बार-बार मक्खन लगाते जाइएगा और चारों ओर से ग्रिल कर लीजिएगा। तो ये मेरी सारी ग्रिल हो चुकी है माशाल्लाह, आप देख सकते हैं बढ़िया से। हाँ, थोड़ा सा मैसी हो जाता है, कोई बात नहीं, उसके बाद आप साफ कर ही सकते हैं हमारे गैस को। चलिए मैं आपको दिखा भी देती हूँ क्या बढ़िया सी लग रही है माशाल्लाह हमारे अफगानी टिक्के। पर ठहर जाइए, अभी तक कंप्लीट नहीं हुए हैं। वो जो ग्रेवी साइड पर रखी थी मैंने उसे थोड़ा सा गर्म पे रखी है और सीख में से मैं ये सारी निकाल देती हूँ। आप चाहें तो एज इट इज़ भी रख सकते हैं, बट मैं प्लेट में सारी निकाल लेती हूँ। उसके बाद ये जो हमारी ग्रेवी है इसे थोड़ा सा ऊपर लगाने से पहले थोड़ा सा मक्खन आप चाहें तो लगा सकते हैं, ये टोटली ऑप्शनल है। ऊपर से थोड़ा-थोड़ा मक्खन लगाएं या फिर डायरेक्टली ये जो चिकन की ग्रेवी है ये इसे गर्म करके इसके ऊपर इस तरीके से लगाते जाएं। अच्छा, यूजुअली मैं क्या करती हूँ मालूम है, बहुत बार मैंने क्या किया, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जो ग्रेवी है उसी के अंदर मैंने ये टिक्के ग्रिल करके डाल दिए और इसे मिक्स कर लीजिए और गर्म हो जाए तो उन्हें निकाल लीजिए। तो इतने फ्लेवरफुल और इतने मज़ेदार लगते हैं ना, वाह, बहुत मज़ा आता है। ये तो मैं इस तरीके से इसके लिए कर रही हूँ कि आपको दिखे और प्रेजेंटेशन इस तरीके से दिखेगा आपको कि ये टिक्के हैं, नहीं तो वो मैं मिक्स कर देती हूँ तो वो फिर दिखते नहीं हैं। आप कोई भी तरीके से सर्व कीजिएगा, आपके ऊपर है, बट मुझे पर्सनली मिक्स करके डालकर फिर सर्व करती हूँ तो बहुत मज़ा आता है। अच्छा, साइड पर आप देख सकते हैं वो ग्रेवी है, तो साइड पर बची हुई वो भी आप लगा लगा के खा सकते हैं। और उसके बराबर में है वो हरी चटनी है दही वाली, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। और लच्छे प्याज के साथ उसे सर्व कीजिएगा। ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार से afghani chicken tikka. ऐसा लग रहा है ना कि tandoor या ओवन से निकले हुए हैं, बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा कि आपने पतीली में या फिर तवे पे बनाए हैं। अच्छा, जो रेसिपी के अंदर स्पाइस है अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा। आप चाहें तो थोड़ा सा नींबू निचोड़ कर भी खा सकते हैं इसके साथ। और खूब सारी मैंने टिक्के की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड की है। इनफैक्ट टंगड़ी कबाब है, बहुत सारी शेजवान टिक्के, ये जितने भी हैं ये सारे के लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।